शिवरात्री का प्रसंग करता है अपने मन की अभिराशा रखकर तुम्हें जो चाहिए एक काली मिर्ची और तिली के काली तिली के साथ दाने एक काली मिर्ची और तिली के काली तिली के किते दाने साथ दाने हतेली में रखकर अपनी कामना करकर मन से अपने मन के बात को कहकर स दंकर भगवान के शिवलिंग पर चड़ा दीजी आपकी मनो कामना कहते हैं हर महीने शिव रतोती इस शिव रतोती पर मुख्य शिवा बाइबाँ जगड रही हो सास बहु ने पुछ मत करिये गेहु की बाली को तोड़ो जदय कर आप जोकतो गेहुं की बाली को तोड़ना हे और तोड़कर अपने घर में घुमाकर अपने घर का नाम और गोत्र बोलकर उसको शंकर को समर्पित कर दीजिए जिंदगी में कभी सास बहु का जगड़ा नहीं हो कमारे शिवरात्तरी के दिन उसको समर्पित करें आपके घर में कभी क्लेश नहीं मस सकते और शिवरात्तरी के दिन रातरी को बारा बजे शंकर भगवान पर धतूरा चड़ा दो, क्या चड़ाना है, जम के बोली यह रहा है, धतूरा, इस शंकर भगवान को धतूरा चड़ा दो, बारा बजे रातरी को शिव जी पर धतूरा चड़ाओ, आदे घंटे तक धतूरा चड़े रेंदो, और आप श इस संकर जी पर धतूरा चड़ाए उस मंदिर के बाहर बेट का, कौन सा मंतर जपना है? शिरी शिवाय नमस्त अभ्यम पर छिर से बोलो, शिरी शिवाय नमस्त अभ्यम का इस्मर्न करी है, और जो दुकान नहीं चलती हो, घर में लच्मी नहीं टिकती हो, खेत में फसल यो कि संपहाघा नहीं यार्य को उस द्धूरे को लाल बस्तर में बांशद कर अपनी दुकान अपने वैपार में अपने घर में रात को साड़े 11 cast लाओ चार बज़ें के पहले उसको अपनी दुकान ब्यपारों साय में उसको बांद दीजिए और जो जमीन फसल सहीन दे रही हो वो जमीन में लेकर घाड़ दीजिए आपको जीवन में कभी तकलिफ नहीं भूगना पड़ेगी लच्छ में बढ़ती चली जाएगी संपधा बढ़ेगे कि जो व्यक्ति जादा बिमार रेता हो बहुत बिमारी उसको घेर rasa रेर हो बिमारी बिमारी बढ़े होगी है तो बोर चड़ा है बेर क्याowego जो होगा को साथ बेर लेह कर साथ बेर safest कर अपने ऊपर पारी के दिन बेर चड़ाने का बड़ा मातु है और शिवरात्री पर चड़ा हुआ वो बेर उठाकर लिया यह और उस बेर को उठा कर रख लीजिए मान लो किसी को उदर से जुड़ी हुई जब तकलीफ रहती है पेट से जुड़ी हुई तकलीफ रहती है पेट से जुड़ी हुई कोई भी प्राब्लम अगर पेट से जुड़ा हुआ कोई भी रोग आपको लग गया और डॉक्तर की कंटे के अंदर पेट का दर्द ! पेट की तकलिब मिन் पैट का सबीड रोग होगा एक दम आराम लग जाएगा उस वे एतना डम प्रबल ता जाती है शंकर को शिवरात्तरी की दिन बो के वल सिब्रागतरी की दिन करने का होता है करते हैं जिसका वैपान ना चले वेवसाई ना चल रहा हो बहुत ज़्यादा कश्ट में जीवन निकल रहा हो और बहुत ही ज़्यादा तकलिफ हो रहे हो तो धतूरे को हलदी में डूगो कर चंकर भगवान को शिवरात्री के दिन रात को 12 वजे समर्पित करें उस धतूरे को बापिस उठालाएं पांच-दस मिनिट के बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर लाल कपड़े में उसको बांद कर वेपार वली जगा में कहीं पर भी उसको बांद दिया जाए वेपार पीछे नहीं हटता वेपार अगरेने भाव में बढ़ता चले जाता है महाराज उस धतूरे को केवल पंतु शिवराक्त्री के दिन राथ को बारा वजे ही किया जाए हल्दी में डुबोना पड़ता है यही प्रमान एक्रम में और है महाराजी लिंग पुराण कती है मान लो किसी व्यक्ति को कोई भारी बिमारी हो गई बड़ा रोग हो गया और वो रोग डाक्टर कह रहा है कि यह ठीक नहीं होना है बहुत तकलीफ उसमें है और कश्ट ही कश्ट है वो ठीक नहीं हो रहा दबाईयां दबाईयां लग रहे हैं गोलियां गोलियां खा रहे हैं तो मह महिने में एक बार शिवरात्री आती है प्रतेक महिने आती है किसी भी शिवरात्री के दिन साथ धतूरे लेकर एक धतूरे में मोली लच्छा नाड़ा लपेट कर चंद्र मोली भगवान का इस्तमर्ण करकर उस मोली को लपेट कर छेद हतूरे में हल्दी लगाकर शंकर भगवान की जलाधारी है जलाधारी में आपको पहले भी वर्णन किया है शंकर भगवान का ये शिवलिंग है ये जलाधारी है ये भगवान का जल निकलने का इस्तरोथ चरणारविंद का भाव शिवलिंग जहां रखा हुआ है ये पारवती जी का हस्त कमल जो ये गोल भाग है ये पारवती का हस्त कमल जहां से जल नीचे गिरता है उसके सीधे में श्रिकार्ति के जी का इस्थान है जलाधारी के सामने एक मोटी सी लाइन होती है कहीं साब बना होता है कहीं इस्थान बना होता है जो मोटी सी लाइन है यह संकर भगवान की सबसे छोटी लड़की असुक सुंदरी का इस्थान जलाधारी के ऊपर जो द्राकि लगी यह ढूतرتवर्फिंग का देंगिया का 13 लाइन का इस्थानि है। इसके ऊपर जो कलस है जो पानी बहना को जाता है वह पानी जो बूह पूह ये पाल बूह नीचे गरता है यह ने तली तली देव अ संकर भगवान का संपूर्ण परिवार शिवलिंग के सामने से जहां से जल चालू होता है गिरने के लिए नीचे की और जब जल जाता है उस इस्थान पर भगवान संकर के सारे गणों का इस्थान फिर जब जल बहकर सामने की और जाता है जितनी दूर तक जल जाता है उतनी दूर तक भगवान संकर के उस जल भाग को गरण करने के लिए 33 कोटी देवताओं का स्थान है इसलिए उस जल को हम लांगते नहीं है तो जो बिमारी डाक्टर ने बता दी और बहुत बड़ा रोग भू गया और शरीर में कष्ट है ठीक नहीं हो रहा जाव किड़ा हो चाहीं किड़नी से जुड़ा हो और मानलों शरीर में कहीं गाउंट भी हो गई हो और वह मिटी को महाराज निवेद्दने साथ धतूरे एक धतूरे पर मोली लपेट कर वो शंकर जी के शिबलिंग के चंकर भगवान की जगदंबा जी के हस्त कमल के उपर एक धतूरा जहां से जल नीचे की और बेहकर जा रहा हो पानी जिस जगा से नीचे गिर रहा हो बिल्कुल वहीं पर एक धतूरा चड़ा रहा है